जय हिंद फ्रेंड्स, आइए हम लोग डिस्कस करते हैं दोस्तों इस जो सीरीज हमारी चल रही थी LOCKDOWN SERIES, उस LOCKDOWN SERIES का जो है नेक्स्ट कड़ी हम लोग कराए हैं। इस बार का जो टॉपिक हम लेकर आए बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक है, ठीक है, इस पर हम लोग डिस्कस करते हैं। MD CLASSES पर जो है अब हर टॉपिक वाइज डिस्कस होता चलता रहेगा, बहुत सारे क्वेश्चन कराए जाएँगे, हजारों, दस हजार, बीस हजार क्वेश्चन डिस्कस कराए जाएँगे और अच्छे से डिस्कस कर एक एक शब्द को एलिबरेट कराते जाएँगे ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो दोस्तों, ठीक है। तो प्लीज़ जो है आप लोग जल्दी जल्दी जुड़ जाइए, सभी लोग आ जाइएगा, ठीक है। अपने दोस्तों के साथ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और कमेंट में भी जाकर जल्दी जल्दी कमेंट कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक की जानकारी पहुँचाइए, ठीक है दोस्तों। तो आइए हम लोग डिस्कस करते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन अब हम लोग बोर्ड पर जो है मेंशन करते हैं, ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों। तो पहला क्वेश्चन जो है वो आपको दिखाई दे रहा है बोर्ड पर कि अगर एक व्यक्ति रिकेट्स से पीड़ित है तो उस व्यक्ति में कमी होगी। If a person suffering from rickets then they is a lack of, उसके शरीर में किस चीज की कमी हो जाएगी जिसकी वजह से मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है मेरे प्यारे भाइयों, ठीक है, कि रिकेट्स बीमारी होती है। तो रिकेट्स को हम लोग हिंदी में सूखा रोग भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सूखा रोग भी बोलते हैं। तो ध्यान से समझिएगा एक एक करके, ठीक। पहला है आपका विटामिन के, दूसरा ऑप्शन है आपका विटामिन डी, तीसरा ऑप्शन है विटामिन ए और चौथा ऑप्शन है विटामिन बी। तो आप बताइएगा रिकेट्स की कमी, रिकेट जो है वो किस विटामिन की कमी से होता है? किसी व्यक्ति में अगर रिकेट्स हो जाए इसका मतलब उसके अंदर किस विटामिन की कमी है, ठीक है। तो जल्दी से बताइए आप लोग, जल्दी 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 कमेंट करके आप लोग बता दीजिएगा कि अगर एक व्यक्ति रिकेट्स से पीड़ित है तो उसमें कौन से विटामिन की कमी होगी। तो जल्दी से हम आंसर आपको बताकर डिस्कस करा देते हैं। विटामिन डी की कमी से, विटामिन डी की कमी से रिकेट्स होता है। दोस्तों आइए डिस्कस कर लेते हैं। विटामिन डी की अगर हम बात करेंगे, किसकी बेटा? विटामिन डी की। तो विटामिन डी को हम लोग बोलते हैं कैल्सीफेरॉल। क्या बोलते हैं? कैल्सीफेरॉल बोलते हैं। क्या बोलते हैं मेरे प्यारे बच्चों? कैल्सीफेरॉल। याद रखिएगा विटामिन डी जो है इसका सबसे अच्छा स्रोत जो माना जाता है वो सनलाइट माना जाता है। क्या माना जाता है बेटा? सनलाइट या सूर्य का प्रकाश माना जाता है। इसीलिए विटामिन डी को सनशाइन विटामिन के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से जानते हैं बेटा? सनशाइन विटामिन के नाम से जानते हैं, याद रखिएगा। अब देखिएगा विटामिन डी का काम क्या है हमारे बॉडी में? कैल्शियम और फास्फोरस का संश्लेषण कराना। कैल्शियम और फास्फोरस का संश्लेषण कराना। जब हमारे बॉडी में कैल्शियम और फास्फोरस के लिए उत्तरदायी विटामिन डी की कमी हो जाएगी, ठीक है, तो क्या दिक्कत होगा? कैल्शियम और फास्फोरस की भी हमारे शरीर में कमी हो जाएगी। और कैल्शियम फास्फोरस हमारे हड्डियों का मेन कंपोनेंट है, अवयव है। और जब हड्डियों में कैल्शियम फास्फोरस की कमी होगी तो क्या हो जाएगा? हड्डी वीक हो जाएगी। और जब हड्डी वीक हो जाएगी तो उस बीमारी को क्या बोलते हैं? रिकेट्स। क्या बोलेंगे मेरे प्यारे बच्चों? रिकेट्स या सूखा रोग बोलेंगे। क्या बोलेंगे? रिकेट्स और सूखा रोग। अब ध्यान से समझिएगा, एक होता है रिकेट्स और दूसरा ऑस्टियोमलेशिया। बस इनमें अंतर समझना है। क्या बेटा? ऑस्टियोमलेशिया, रिकेट्स और ऑस्टियोमलेशिया, इन दोनों के बीच डिफरेंट क्या है समझिएगा। रिकेट्स की अगर हम बात करेंगे मेरे प्यारे बच्चों, तो रिकेट्स जो होता है वो छोटे बच्चों में होता है, जबकि ऑस्टियोमलेशिया होता है वो वयस्क में होता है। बस यही अंतर है एज की। ये होता है चाइल्ड में और ये होता है आपका दूसरा वाला एडल्ट में होता है। ऑस्टियोमलेशिया किसमें होता है? एडल्ट में। लेकिन दोनों का कारण यही है कि उनके शरीर के अंदर किसकी कमी हो गई है? विटामिन डी की कमी हो गई है। तो चाहे कहता रिकेट्स चाहे कहता ऑस्टियोमलेशिया, दोनों जो है वो किसकी कमी से होता है? विटामिन डी की कमी से। लेकिन बच्चों में अगर रिकेट्स हुआ, ठीक है, अगर विटामिन डी की कमी से अगर रिकेट्स हुआ तो इसका मतलब ये बच्चा है, और अगर ऑस्टियोमलेशिया हुआ तो इसका मतलब ये अब एडल्ट हो गया, वयस्क हो गया। दैट्स क्लियर दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। हाँ दोस्तों, एक बार इस पर डिस्कस कर लेते हैं। विटामिन के, विटामिन के का जो है नाम वो क्या है? फिलोक्विनोन या नेफ्थोक्विनोन है। इसकी कमी से रक्त का थक्का देरी से बनता है, ठीक है, increase the duration of blood clotting, ठीक। दूसरा है विटामिन ए। विटामिन ए को बोलते हैं रेटिनॉल बोलते हैं। केमिकल नेम इसका क्या है? रासायनिक नाम रेटिनॉल है। और रेटिनॉल की कमी हो जाएगी या विटामिन ए की कमी हो जाती है तो रतौंधी या, ठीक है, नाइट ब्लाइंडनेस होता है। एक बीमारी और होती है विटामिन ए की कमी से, उसको ना, उसका नाम है जीरोप्थैल्मिया। विटामिन ए की कमी से दो बीमारी हमने बता दिया, एक तो बताया रतौंधी, एक बताया बेटा रतौंधी, और दूसरा बता दिया जीरोप्थैल्मिया। जीरोप्थैल्मिया कौन सा? जीरोप्थैल्मिया। और विटामिन बी की कमी से तो जब भी हम पढ़ाएंगे B one B two B three, ठीक है, तब डिटेल से समझाएंगे, ठीक है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। अगला क्वेश्चन है, कौन सा विटामिन शरीर में कैल्शियम के अवशोषण को, कैल्शियम के अवशोषण को बढ़ाता है? Which of the following enhance, which vitamin enhance the absorption of calcium in body. मतलब ये पूछ रहा है हमारे बॉडी में कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन के लिए कौन सा विटामिन उत्तरदायी है, which vitamin responsible for calcium absorption in body. तो आप जल्दी जल्दी बता दीजिएगा कि कौन सा आंसर सही होगा। जल्दी बताइए दोस्तों, जल्दी बताइए कि कौन सा आंसर सही होगा। तो बिल्कुल टिक करिए vitamin D. Vitamin D responsible the absorption of calcium in body. Calcium के, कैल्शियम के द्वारा ही, कैल्शियम का जो अवशोषण होता है वो विटामिन डी की उपस्थिति में ही होता है दोस्तों। तो इसका आंसर कौन होगा? बी। मतलब विटामिन डी जो है वो क्या है बेटा? विटामिन डी जो है वो क्या है आपका? कैल्शियम एब्जॉर्प्शन के लिए उत्तरदायी है। विटामिन बी, सॉरी, अब ऑप्शन पर डिस्कस कर देते हैं। ए का नाम रेटिनॉल है, डी का नाम है कैल्सीफेरॉल, बी वन का नाम है आपका थायमीन और बी सिक्स का नाम है पैराडॉक्सिन। ठीक, आइए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, नेक्स्ट क्वेश्चन मेरे प्यारे बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन ये दिया हुआ है, नीचे एक अभिकथन।
ए और आर दिया गया है। अभी कथन ये कह रहा है कि बेरी बेरी एक विषाणु जनित रोग है। Beri beri is a viral disease. दूसरा कह रहा है विटामिन की कमी से बीमारी का, विटामिन की कमी बीमारी का कारण बनती है। जल्दी जल्दी बताइए दोस्तों कौन सा सही है? ए गलत है लेकिन आर सही है, ए सही है लेकिन आर गलत है, ए और आर दोनों गलत है, ए और आर दोनों सही है, आर ए की उचित व्याख्या करता है। जल्दी बताइएगा दोस्तों, ठीक है, फटाफट बताइए, जल्दी जल्दी बताइएगा मेरे प्यारे दोस्तों। चलिए जल्दी बताइएगा, ठीक, कोई बात नहीं। देखिए बेरी बेरी जो है, बेरी बेरी रोग जो है वो विषाणु से नहीं होता है, बल्कि बेरी बेरी रोग जो है मेरे प्यारे बच्चों वो विटामिन बी वन की कमी से होता है। तो ये स्टेटमेंट गलत है। और विटामिन की कमी से बीमारियों का कारण बनती है, बिल्कुल अगर विटामिन की कमी हो जाती है तो बहुत सारे रोग उत्पन्न होते हैं, जो विटामिन कमी होगी उसी से संबंधित बीमारी उत्पन्न हो जाएगी। इसका मतलब ए गलत है और आर सही है, तो ए गलत है लेकिन आर सही है, आंसर क्या हो जाएगा? ए होगा। आंसर कौन सा होगा? ए होगा। क्लियर हो रहा है? तो इस तरह का अगर लंबे क्वेश्चन आ जाए तो बिल्कुल परेशान मत होइएगा, ठीक है। बेरी बेरी एक विषाणु जनित रोग है, beri beri is a viral infection, ठीक है। The lack of vitamin is cause diseases, बिल्कुल बात सही है। पहला स्टेटमेंट गलत है, दूसरा स्टेटमेंट सही है, इसलिए पहला आंसर इसका सही होगा दोस्तों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित में से विटामिन ए का सबसे अच्छा स्रोत किसे माना जाता है? विटामिन ए जो है, विटामिन ए का सबसे अच्छा स्रोत कौन माना जाता है? जल्दी जल्दी बताइएगा, विटामिन ए का अच्छा स्रोत कौन है? जल्दी से बताइएगा। पत्ता गोभी, गाजर, आलू, strawberry. What is the good source of vitamin A? Cabbage, carrot, potato, strawberry. बहुत ही आसान क्वेश्चन है, चलिएगा कोई बात नहीं। गाजर, गाजर क्या है? गाजर, गाजर जो है या कैरेट, वो विटामिन ए का अच्छा स्रोत है, इसलिए है क्योंकि विटामिन गाजर में बीटा कैरोटीन पाया जाता है। क्या पाया जाता है? बीटा कैरोटीन पाया। और जैसे बीटा कैरोटीन मानव के शरीर में जाता है विटामिन ए में कन्वर्ट हो जाता है। समझ में आ रहा है ये बात? बहुत अच्छी बात हम आपको बता दिए हैं कि गाजर में बीटा कैरोटीन पाया जाता है। बीटा कैरोटीन एक पिगमेंट है और यही बीटा कैरोटीन जब मानव के शरीर में जाता है तो मानव के शरीर में, ह्यूमन बॉडी में एक ऐसी टेंडेंसी या प्रकृति पाई जाती है कि बीटा कैरोटीन को विटामिन ए में कन्वर्ट कर देता है। और विटामिन ए ऐसा विटामिन है जो मानव के लीवर में स्टोर रहता है। विटामिन ए ऐसा विटामिन है जो मानव के लीवर में स्टोर रहता है और हम आपको बता भी चुके हैं, ठीक है। अब देखिएगा दोस्तों इसके आगे की दुनिया समझ लीजिएगा। मान लीजिए वो ऑप्शनों में, ठीक है, एकदम से गाजर को हटा दिया, तब क्या अच्छा आंसर माना जाएगा इसका? वेरी गुड, बताइए जल्दी बताइएगा। इसका आंसर माना जाएगा तब पत्ता गोभी। क्या माना जाएगा? पत्ता गोभी माना जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है।
स्कर्वी रोग जिसके लक्षणों में मसूड़ों से खून आना शामिल है, उसे आहार में शामिल करके रोका जा सकता है। Scurvy disease whose symptoms include blood from gums can be prevented to joining it. कह रहा है कि स्कर्वी एक रोग है, उस रोग का लक्षण, स्कर्वी इज अ डिजीज, और उस रोग का लक्षण, उस डिजीज का सिम्टम है कि मसूड़े से खून आता है, मतलब ठीक गम्स से या जिंजीवा से ब्लीडिंग होने लगता है। अब उस रोग को सही करने के लिए उस व्यक्ति को खाने में क्या ऐड करना चाहिए, मतलब खाने के साथ क्या खाना चाहिए। पहला ऑप्शन है विटामिन ए, दूसरा ऑप्शन है कोलेस्ट्रॉल, तीसरा ऑप्शन है विटामिन सी और चौथा ऑप्शन है प्रोटीन। इसका मतलब ये पूछ रहा सीधा सीधा कि किस विटामिन की कमी से स्कर्वी रोग होता है, तो सबको पता है विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है। क्या होता है बेटा? विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है। बस आपके एग्जाम में ये पूछ ले भैया कि स्कर्वी से कौन सा अंग प्रभावित होता है, तो आप तुरंत बताएँगे मसूड़ा। बहुत लोग मुँह बना के तुरंत बताते दांत, ना दांत नहीं, क्या प्रभावित होता है? मसूड़ा। तो स्कर्वी से क्या प्रभावित होता है? मसूड़ा। स्कर्वी किसकी कमी से होता है? विटामिन सी की कमी से। किसकी कमी से? विटामिन। अब विटामिन सी का नाम है एस्कॉर्बिक एसिड। क्या नाम बेटा? एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक है, एस्कॉर्बिक एसिड। इसका बहुत अच्छा, सबसे अच्छा स्रोत है आंवला। सबसे अच्छा स्रोत क्या है? आंवला, ठीक है। देन सिट्रस फ्रूट, मतलब नींबू वर्ग के फल, जैसे नींबू, संतरा, मौसमी, है ना। उसके बाद आते हैं, आगे बढ़ते हैं तो और भी खट्टी फल हैं, उनमें भी पाया जाता है विटामिन सी। आलू में भी होता है, मिर्ची में भी होता है, ठीक। विटामिन सी को घाव भरने वाला विटामिन भी कहा जाता है, बाउंड हीलिंग विटामिन भी कहा जाता है, घाव भरने वाला विटामिन भी कहा जाता है। विटामिन सी जो है वो हमारे बॉडी के इम्यून सिस्टम को भी मजबूत करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे मेरे प्यारे भाइयों, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन मानव में रक्त के थक्का जमने की सामान्य क्रिया में मदद करता है? Which of the following vitamin helps in the general process of blood clotting in the blood? जल्दी बताइएगा आप लोग, बहुत इजी क्वेश्चन है कि रक्त का थक्का बनाने में कौन सा विटामिन उत्तरदायी है। जल्दी बता दीजिए मेरे प्यारे भाइयों, जल्दी बताइए। Which vitamin, which of the following vitamin help in the general process of blood clotting in the blood? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ भैया, जल्दी बताओ। Vitamin C, vitamin A, vitamin D, vitamin K. चलिए कोई बात नहीं है, vitamin D the correct answer, vitamin D sorry vitamin K the correct answer. Vitamin K जो है वो रक्त का थक्का जमने में मदद करता है और विटामिन के का नाम है फिलोक्विनोन। फिलोक्विनोन क्या नाम है बेटा? फिलोक्विनोन, या इसको एक नाम से और जानते हैं नेफ्थोक्विनोन।
क्या नाम था? नेफ्थोक्विनोन। तो रक्त का थक्का जमने के लिए कौन सा विटामिन उत्तरदायी है? के। विटामिन सी को एस्कॉर्बिक एसिड बोलते हैं, ठीक है। विटामिन ए को रेटिनॉल बोलते हैं, विटामिन डी को कैल्सीफेरॉल बोलते हैं, विटामिन के को फिलोक्विनोन या नेफ्थोक्विनोन बोलते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। देखिए विटामिन के जो है इसको रक्त स्राव रोधी विटामिन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? विटामिन के को रक्त स्राव रोधी विटामिन बोलते हैं, या इसको हम लोग क्या बोलते हैं मेरे प्यारे बच्चों? एंटी हेमोरेजिक विटामिन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एंटी हेमोरेजिक विटामिन। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में कौन सा एक कैल्शियम का समृद्ध स्रोत नहीं है? Which of the following, which of the following is not a rich source of calcium. पहला है चीज, दूसरा कोलार्ड ग्रीन्स, तीसरा अंजीर, चौथा है गाजर। मतलब cheese, collard greens, fig and carrot, इनमें से कौन सा ऐसा है जिससे कैल्शियम का अच्छा स्रोत नहीं माना जाता है? जल्दी से आप लोग बताइएगा, जल्दी जल्दी बताइएगा, कैल्शियम का अच्छा स्रोत नहीं है। पहला ऑप्शन है पनीर, दूसरा है कोलार्ड ग्रीन, तीसरा है अंजीर, चौथा है गाजर। तो पनीर, कोलार्ड ग्रीन, अंजीर और गाजर, सही आंसर होगा गाजर। गाजर में कैल्शियम नहीं पाया जाता, बल्कि गाजर जो है विटामिन ए का अच्छा स्रोत माना जाता है। तो बाकी पनीर में, कोलार्ड ग्रीन में और अंजीर में प्रचुर मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है, प्रचुर मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है। गाजर में विटामिन ए पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है मेरे प्यारे भाइयों, कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस विटामिन में कोबाल्ट नामक खनिज पाया जाता है? पहला ऑप्शन है विटामिन बी थ्री, दूसरा ऑप्शन है विटामिन बी टू, तीसरा ऑप्शन है विटामिन बी ट्वेल्व और चौथा ऑप्शन है vitamin B six. Which of the following minerals called cobalt?